प्यारे बच्चों, नवदीप सर की तरफ से आप सभी को नमस्कार। <clears throat> तो देखिए प्यारे बच्चों, जैसा कि आपके पास न्यूज़ आई गई होगी कि सीबीएसई बोर्ड के पेपर हैं वो सरकार ने कैंसिल कर दिए हैं, ठीक है। आज मीटिंग थी, उस मीटिंग में उसको कैंसिल कर दिया गया है। अब उसके बाद से ही आपके क्वेश्चन आने स्टार्ट हो गए हैं कि सर जो राजस्थान बोर्ड के पेपर हैं उनका क्या होगा, ठीक है। तो उसी पर बात करने के लिए मैं आया हुआ हूँ यहाँ पर। <clears throat> पहली बात, मैं वीडियो में जो भी बातें कहूँगा उसको आप किसी गवर्नमेंट के प्रति मत लेना कि सर बीजेपी के समर्थक हैं, कांग्रेस विरोधी हैं, कांग्रेस समर्थक है, बीजेपी विरोधी। मैं विरोधी हूँ पेपर कैंसिल होने के, ठीक है ना। मेरा विरोध सिर्फ एक बात से है, पेपर कैंसिल होने से। अब बात आती है <clears throat> Rajasthan board के पेपर। तो देखो सीबीएसई बोर्ड ने कैंसिल कर दिए हैं, राजस्थान बोर्ड पेपर हर हाल में लेना चाहता है, राजस्थान बोर्ड भी लेना चाहता है और शिक्षा मंत्री भी अपने यही कह रहे हैं। तो अब नेक्स्ट जो अपनी निगाहें हैं उनके बयान पर हैं कि वो क्या बोलते हैं, उतना टाइम तक कुछ नहीं कह सकते। राजस्थान सरकार, अगर मैं आपको सरकार का मूड बताऊं तो सरकार का मूड आपके पेपर लेने का है, ठीक है। अब आते हैं बात पर कि सीबीएसई बोर्ड के पेपर कैंसिल हुए हैं, तो आप मुझे एक चीज़ बताओ कि उस पेपर कैंसिल होने से स्टूडेंट्स को क्या फ़ायदा हुआ है, ठीक है। क्या फ़ायदा हुआ है स्टूडेंट्स को? आ, आप सरकार के पक्ष में ऐसे बोल सकते हैं कि हाँ सरकार ने इस कारण कैंसिल किए हैं, वो कहते हैं कि हमें बच्चों के स्वास्थ्य का ध्यान रखना या और है, कोई भी ऐसी बातें। देखो मैं समझता हूँ कि बारहवीं क्लास के स्टूडेंट को इतनी अकल होती है कि सोशल डिस्टेंसिंग कैसे रखनी है और अपने आप को कोरोना से कैसे बचाना है, इतनी अकल आप सभी लोगों को है ना। तो अगर इतनी अकल है तो थोड़े से सेंटर बढ़ा के पेपर ले नहीं सकती थी सरकार। पिछली बार जब राजस्थान बोर्ड का पेपर जून में हुए थे तो तब इससे ज़्यादा था कोरोना, लेकिन तब भी पेपर हुए हैं। पिछली बार सीबीएसई बोर्ड के पेपर भी हुए हैं, ठीक है। लेकिन इस बार क्या है कि पेपरों को कैंसिल किया जा रहा है, उस चीज़ के मैं खिलाफ हूँ। देखो क्या है, इससे आपको लॉस क्या होगा अब ये समझो। लॉस इसका ये है कि मान लो अब तो चलो आपके पास ऑप्शन था कि बारहवीं बोर्ड के पेपर रद्द कर सकते हैं, ठीक है। और आ, सरकार ने ये भी कहा है कि स्टूडेंट के दिमाग पर बोझ बहुत ज़्यादा, और आप भी इस बात को मानते हो कि हाँ सर हमारे मन पर बोझ बहुत ज़्यादा है, ठीक है, इस कारण हम पेपर रद्द करवाना चाहते हैं, वे माइंड फ्री हो जाए हमारा। अब एक बात बताओ, अगर मान लो कल को जैसे एसएससी का पेपर लेती है गवर्नमेंट, एसएससी का पेपर तीन तीन साल तक लटका रहता है, तो आप आत्महत्या कर लोगे क्या तब? हैं? ये आपका, ये परीक्षा आपके ओनली जो बारहवीं बोर्ड के पेपर उसके नहीं, आपके धैर्य की भी परीक्षा थी। और धैर्य की परीक्षा अगर आप इस टाइम पास कर लेते हो ना तो आगे ज़िंदगी में काम आएगी आपके।
ठीक है ना। जो हर चीज़ जो अब मान लो अभी ये वक्त चल रहा है, बहुत बुरा वक्त है, ठीक है, और इस बुरे वक्त में भी आप बहुत सारी ऐसी चीज़ें सीख सकते हो जो आपके ज़िंदगी में आगे काम आएंगी, ठीक है। अब देखो, मान लो हमारा पेपर है, आपसे पहले, आपसे यानी कि पहले की घोषणा हुई हुई है। मान लो आपकी जब बारहवीं क्लास शुरू हुई थी ना, उससे एक साल पहले हमारे रीट के पेपर की घोषणा हुई थी। तो अब हम क्या करें, अपना माथा फोड़ लें, सरकार को ऐसे कहते हैं हमारा रीट का पेपर कैंसिल कर दो, क्योंकि वो तो हो ही नहीं सकता, वो तो लेना ही लेना पड़ेगा। आप कहोगे कि सर वो तो लेट भी हो सकता है, तो आपके पेपर भी तो दो महीने लेट हो सकते हैं, ठीक है। तो <clears throat> पहली बात कि आप में से जो बच्चे भी ये कह रहे हैं कि पेपर होंगे या नहीं होंगे, देखो सरकार का जब भी बयान आ गया मैं आपको बता दूंगा भी अपने शिक्षा मंत्री इसके बारे में क्या बोलते हैं। लेकिन अब तक का जो यानी अब तक की न्यूज़ रही है, ठीक है, आज एक जून तक, इससे पहले के जितने भी बयान आए हैं, चाहे वो अपने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के हैं, गोविंद सिंह डोटासरा शिक्षा मंत्री के हैं, या और भी जो अपने सौरभ स्वामी शिक्षा निदेशक उनके हैं, सभी ने ये कहा है कि हम बारहवीं के पेपर लेने के पक्ष में हैं। हाँ, हो सकता है ये संभावना जताई जा रही थी कि राजस्थान में दसवीं बोर्ड कैंसिल हो जाए, तो अब देखते हैं वो क्या बोलते हैं। उतना टाइम तक अपने कुछ नहीं बोल सकते। राजस्थान सरकार की इस पर क्या प्रतिक्रिया रहती है वो अपने देखते हैं। एक बार इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता है, ठीक है। अब मैं भी श्योर नहीं हूँ, क्योंकि मुझे भी ये शौक लगा, क्योंकि मुझे ऐसा था कि सरकार कुछ ना कुछ करके चलो एक घंटे का पेपर कर दे, चाहे पेपर तो लेगी। यार जब पेपर ही नहीं दोगे आप, अब मेंटलिटी बच्चों की ऐसी हो चुकी है कि हमें पेपर देने ही नहीं है। छोटे बच्चे से लेके और बड़े बच्चों तक, छठी, सातवीं, आठवीं, दसवीं, सारी सारे बच्चों के मन में यह है कि पेपर नहीं देने, बस प्रमोट, क्योंकि उनके आदत लग गई है प्रमोट होने की। तो कहाँ कहाँ प्रमोट होगे, प्रमोट होके आपको मिलेगा क्या? आपका नॉलेज वहाँ धरा का धरा रह जाएगा। और मुझे तो हैरानी इस बात की होती है कि जो बड़े बड़े आईएएस ऑफिसर हैं लगे हुए हैं, जो प्रधानमंत्री के साथ सेक्रेटरी हैं या अन्य मंत्रियों के साथ सेक्रेटरी रहते हैं, बड़े बड़े आईएएस ऑफिसर होते हैं, पता नहीं क्या सोच के निर्णय ले लेते हैं ऐसे, जो स्टूडेंट के पक्ष में, यानी कि स्टूडेंट के तो वो एक हिसाब से पक्ष में ही किया उन्होंने, ज़्यादातर स्टूडेंट्स यही चाह रहे थे हमारे पेपर कैंसिल हो, लेकिन परीक्षा ख़त्म नहीं होती कभी भी ज़िंदगी में, परीक्षा हर टाइम चलती है आपकी ज़िंदगी में, ये ज़िंदगी आपका इम्तिहान हर वक्त लेगी, ठीक है ना। तो परीक्षा से बिल्कुल कभी नहीं घबराना है आपको। अब आपके अगर पेपर रद्द होते हैं तो मैं ये कहूँगा आपको, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आप में से दस परसेंट स्टूडेंट ही अपनी पढ़ाई जारी रखेंगे भी चलो पेपर कैंसिल हो गया यार, मेरे को तो पढ़ाई करनी है, पढ़ाई से मतलब है। नब्बे परसेंट स्टूडेंट अपनी पढ़ाई छोड़ देंगे, हाँ पेपर कैंसिल हो गए, वाह मज़ा आ गया हमें तो, ठीक है ना। तो अब मुझे आप ये बताओ, अगर यही आपका नीट का या आईआईटी के पेपर होते तो फिर क्या करते? फिर भी तो वेट करते ही आप कि हाँ चलो कोई बात नहीं, कोरोना कम होगा तब पेपर देंगे, अपने पेपर देंगे, तैयारी करते रहते हैं, तैयारी करते रहते हैं। आप तो यार चार पाँच महीने में ऊब गए भी सर हम हमारे तो पेपर ही नहीं हो रहे हैं, हम तैयारी कब तक करते रहें।
हमारी तरफ भी देखो, हम दो दो साल से, तीन तीन साल से बैठे हैं स्टूडेंट, कई पाँच पाँच साल से बैठे हैं। दो राजस्थान में तो ये हाल है कि 2013 की एलडीसी की एक वैकेंसी थी, उनको ज्वाइनिंग अब मिली है 2020-21 में जाके। आठ आठ साल वेट करना पड़ रहा है लोगों को नौकरी का। तो वो भी तो धैर्य है ही उनमें, ठीक है। तो ये आप बात बिल्कुल अपने दिमाग से निकाल दो। अब मैं आपको लास्ट में जाते टाइम एक ही मैसेज देना चाहूँगा और उसके लिए मैंने वीडियो बनाई है। देखो, पेपर चाहे आपके कैंसिल हों या ना हो, वो बात की बात है, वो सरकार का मूड अब पता लगेगा कि राजस्थान सरकार क्या प्रतिक्रिया देती है। अब एकदम से तो प्रतिक्रिया आएगी नहीं, एक दो दिन में ही आएगी, तो तब मैं आपको वो न्यूज़ बता दूंगा। लेकिन आपके दिमाग में ये होना चाहिए कि पेपर हो चाहे ना हो, मुझे सिर्फ अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए पढ़ना है। क्योंकि आ, अगर आप आगे बढ़ोगे, दूसरों को देख के अपनी पढ़ाई मत छोड़ो, आपको तो आगे बढ़ना है अपनी ज़िंदगी में। आपके माँ बाप ने 12 साल आपको पढ़ाया है, यहाँ तक पहुँचाया है, यहाँ पर आगे 12वीं क्लास बहुत ही बड़ा टर्निंग पॉइंट होती है और बारहवीं क्लास, ग्यारहवीं और बारहवीं क्लास बेस होती है। जो आप आगे बनना चाहते हैं उसका बेस ये है, ग्यारहवीं बारहवीं, दसवीं तक इतना बेस नहीं, मतलब ग्यारहवीं बारहवीं बेस होती है आपका। तो जो आप बनना चाहते हो उसका बेस ये क्लास है। तो आप मुझे, आप ये समझ के अपनी पढ़ाई को जारी रखोगे कि मुझे अपनी तैयारी करनी है, कंप्लीट करनी है, मुझे ज़िंदगी में कुछ ना कुछ बनना है, इस कारण मुझे मेहनत की आदत डालनी है और मेहनत करते रहना है, ठीक है ना। तो <clears throat> बिल्कुल भी अपने दिमाग पर कोई टेंशन नहीं, बिल्कुल फ्री माइंड होकर अपनी पढ़ाई को करते रहो। हाँ, हो उससे थोड़ा सा आपको रिलैक्स, अगर मान लो पेपर कैंसिल हो गए, उससे रिलैक्स आपको मिल सकता है, लेकिन कब तक रिलैक्स ढूंढोगे यार, कब तक ढूंढोगे आप रिलैक्स? आपको कभी नहीं, ज़िंदगी हर वक्त इम्तिहान लेगी आपका, और आप ढूंढोगे कि रिलैक्स हो जाएं, हम रिलैक्स हो जाएं, हम रिलैक्स हो जाएं। अगर मान लो मुश्किल ही नहीं आएगी ज़िंदगी में तो ज़िंदगी जीने का मज़ा क्या है, हैं? तो वही चीज़ है कि आप अपनी पढ़ाई को जारी रखें और जो भी पेपरों से रिलेटेड राजस्थान सरकार की न्यूज़ आएगी वो मैं आप तक पहुंचा दूंगा। और सीबीएसई के बोर्ड पेपरों के रद्द होने के मैं खिलाफ़ हूं। आप मुझे चाहे गलत कहो चाहे सही कहो, वो आपका ओपिनियन है, मैंने अपना ओपिनियन आपको बताया है। अगर मेरी बात सही लगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि हाँ सर आपकी बात सही है, हम आपकी बात से सहमत हैं। तो मैं ये समझूंगा कि आप लोगों, आप लोग मेरी सपोर्ट कर रहे हो या और, और बाकी आप अपने व्यूज़ भी दे सकते हो, ठीक है। तो thank you, have a nice day प्यारे बच्चों, गुड इवनिंग और गुड नाइट साथ।